Welcome back to my channel students. आज मैं एक नया चैप्टर लेके आया हूँ, जिस चैप्टर का नाम है company and its accounting for share capital. This is very important chapters for any commerce students, क्योंकि ये जो चैप्टर है ऑलरेडी आप लोग क्लास 11 में बिजनेस स्टडीज़ में थ्योरी पढ़ चुके हो, फिर यही चैप्टर आप क्लास 12 में प्रैक्टिकल करने वाले हो, बीकॉम में भी ये चैप्टर है, एमकॉम में भी है, आगे जाके आप सीए कुछ करते हो तो इसमें भी है, और फ्यूचर में भी ये चैप्टर आपको कहीं ना कहीं हेल्प करने वाला है। ठीक है, तो बच्चों वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत करना, कोशिश करना वीडियो को पूरा देखने का, ठीक है, तभी आप फुल कंसेप्ट ले पाओगे। तो सबसे पहले इस चैप्टर में जो मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ वो क्या है, company क्या होता है, शेयर होल्डर क्या होता है, shares का मतलब क्या है, shares का कितना टाइप्स है, share capital क्या होता है और share capital का टाइप्स या कैटेगरीज क्या-क्या होता है, ये सारा चीज़ मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ। लेकिन सबसे पहले हम आज हम लोग ये समझने वाला है कि meaning and definition of company, company का मीनिंग या डेफिनेशन क्या होता है। लेकिन company का मीनिंग एंड डेफिनेशन को समझने से पहले आप सबको ये पता होगा, बिजनेस स्टडीज में आप लोग पढ़ा होगा, फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है। सबसे पहले होता है सोल प्रोप्राइटरशिप, जहाँ में बिजनेस में सिर्फ एक ही ओनर होता है, उसको सोल प्रोप्राइटरशिप बोला जाता है। फिर जो दूसरा होता है पार्टनरशिप, और पार्टनरशिप में कम से कम दो पर्सन का ज़रूरत होता है, तभी ये पार्टनरशिप होता है, और पार्टनरशिप का बाद होता है company. ठीक है, तो आज यहाँ में हम लोग समझेगा कि company का मीनिंग क्या है। बच्चों, company लेटिन वर्ड से लिया गया है और इसका दो वर्ड मिलके कंपनीज बनाए। पहला वर्ड जो है वो है कम, और दूसरा जो वर्ड है वो है पनिस, और दोनों वर्ड को मिला के बनाए कंपनीज। तो कम का मतलब क्या है? कम का मतलब है टुगेदर, और पनिस का मतलब क्या है? ब्रेड। इसका मतलब है it means earning bread together. लेकिन आज इसका कॉन्सेप्ट बदल चुका है। क्या है, क्या है मीनिंग company का? तो देखिए यहाँ में मैंने लिखा हुआ है कि company is an artificial person. Company क्या होता है? एक आर्टिफिशियल पर्सन होता है। company तो खुद एक ह्यूमन बीइंग होता नहीं है, तो ऑब्वियसली आर्टिफिशियल पर्सन ही होगा।
क्रिएटेड बाय लॉ, जिसको किसने बनाया? लॉ ने बनाया, कानून ने बनाया। Having a separate entity, having a separate entity, separate entity का मतलब है कि उसका ओनर से उसका आइडेंटिटी सेपरेट होता है, मतलब company का एक अलग सा पहचान है, ठीक है। विथ ए परपिचुअल सक्सेशन। अब ये परपिचुअल सक्सेशन होता क्या है कि बच्चों देखो, परपिचुअल सक्सेशन का मतलब है company कंटिन्यू को बताता है, ठीक है। जैसे मान लो कि company में जो मालिक है या जो मेंबर्स है उन लोगों का आना जाना रहेगा, है ना, तो इससे company का कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। या किसी, अ, ओनर का अगर डेथ हो गया तब भी company पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसी का मतलब है परपिचुअल सक्सेशन, तो company चलता रहेगा, ठीक है। और साथ में क्या लिखा है? And a common seal. Common seal का मतलब है आप सबको पता ही होगा कि हर company का एक सिग्नेचर होता है, ठीक है ना, तो उसी को क्या बोला जाता है? कॉमन सील। और इस एक किसने बोला? प्रोफेसर हेने ने, ठीक है। फिर जो दूसरा है, दूसरा क्या है? According to section 2 sub section 20 of company act 2013। देखो बच्चों, यहाँ में company एक्ट कौन सा वाला है? 2013 है, है ना। क्या लिखा है यहाँ में? Company means a company incorporated under this act और एनी प्रीवियस company लॉ। तो company का मतलब है ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशन या company, ठीक है, जो शुरुआत हुई है किस एक्ट का अंदर में? Company एक्ट 2013 या कोई प्रीवियस company लॉ। आप सबको पता होगा कि जैसा पार्टनरशिप में पार्टनरशिप का एक्ट होता है, उसी तरह company में भी company का एक्ट या लॉ होता है, ठीक है। तो इसी का मीनिंग क्या है? आपका company है। अभी जो बच्चों आप सबको पता होगा कि company जो होता है, company को चलाने के लिए पैसे का ज़रूरत है, तो इतना सारा पैसा आएगा कहाँ से, है ना। तो company क्या करता है? Company पब्लिक को ऑफर करता है, पब्लिक को बोलता है कि देखो मेरा company का कुछ पार्ट, कुछ हिस्सा आप खरीद लो और उसका बदले में आप company को पैसा दो। बात समझ में आया? मालूम है इसको इंग्लिश में क्या बोला जाता है? शेयर बोला जाता है। तो शेयर का मतलब क्या है? Total capital of the company is divided into small parts और यूनिट्स, ईच यूनिट और part is known as share. तो company का जो टोटल capital है उसको छोटा-छोटा हिस्सों में बांट दिया जाता है, ठीक है। और ये छोटा-छोटा जो हिस्सा है, जो पार्ट है, उसी को क्या बोला जाता है? शेयर। ठीक है, तो पब्लिक क्या करता है? company का कुछ पार्ट, कुछ हिस्सा खरीद लेता है। ठीक है, जो पब्लिक company का हिस्सा को खरीद लेता है उन पब्लिक को क्या बोला जाता है? शेयर होल्डर। क्या बोला जाता है बच्चों? shareholders. ठीक है, और इसका बाद शेयर, शेयर का मतलब आप सबको समझ में आया होगा, ठीक है ना। और जो share capital, यहाँ में क्या लिखा है? share capital. तो share capital का मतलब क्या है आपको समझ में आ गया? शेयर आपको समझ में आ गया, capital, है ना। तो share capital का मतलब क्या है? The capital raise by the company through issue of shares is known as share capital. तो company जब capital रेज करेगा, है ना, लोगों से पैसा लेगा, किसका थ्रू से? शेयर को इश्यू करके, तो उसे क्या बोला जाता है? Share capital. मतलब company शेयर सेल करेगा, बदले में company पब्लिक से क्या लेगा? पैसा, है ना। तो जितना टोटल पैसा आएगा company में उसी को क्या बोला जाता है? Share capital. बात समझ में आ गया। अभी जो दूसरा पॉइंट है शेयर, शेयर कितना टाइप्स का होता है, ठीक है। शेयर टू टाइप्स होता है, एक होता है इक्विटी शेयर, एक होता है प्रेफरेंस शेयर। प्रेफरेंस का मतलब है इंपॉर्टेंस। प्रेफरेंस शेयर का मतलब क्या होता है बच्चों कि देखो, सबसे पहले जो डिविडेंड है ना, डिविडेंड का मतलब है प्रॉफिट। वो प्रॉफिट जब बांटा जाता है तो सबसे पहले प्रेफरेंस वाला को दिया जाता है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर वाला को दिया जाता है, ठीक है। और ये डिविडेंड का जो रेट है, रेट ऑफ डिविडेंड, वो फिक्स्ड होता है प्रेफरेंस शेयर में, प्रेफरेंस शेयर होल्डर का, ठीक है। company का जैसा मान लो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को हम सौ रुपया डिविडेंड पे करेगा, तो चाहे जितना भी प्रॉफिट हो जाओ, हंड्रेड रुपीज़ वो फिक्स्ड रहेगा प्रेफरेंस शेयर होल्डर का, ठीक है। लेकिन इक्विटी शेयर का ऐसा नहीं है। तो सबसे पहले क्या है कि जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर होता है उन लोगों को सबसे पहले डिविडेंड पे करेगा, इसका बाद इक्विटी शेयर वाला को मिलेगा, ठीक है। दूसरा, जब भी company वाइंड अप होगा, बंद हो जाएगा, तो जो capital है ना, इसका रिपेमेंट होगा, और उस किसको मिलेगा? सबसे पहले प्रेफरेंस शेयर होल्डर को मिलेगा, बाद में जाके इक्विटी शेयर होल्डर को मिलेगा। तो इसी का मीनिंग है equity share and preference share.
ये जो दो टाइप शेयर है ना, इसका मैं एक अलग से वीडियो बनाने वाला हूँ, ठीक है। तब वहाँ में मैं अच्छा से आपको लोगों को एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। तो इस तरह हम लोग समझा कि company का मतलब क्या है, शेयर होल्डर का मतलब क्या है, shares का मतलब क्या है, shares कितने टाइप्स का होता है, share capital का मतलब क्या है। अभी हम लोग समझने वाला है कि share capital का कितना टाइप्स होता है और वो कौन-कौन सा है, ठीक है। तो बच्चों नेक्स्ट जो पॉइंट है Types of share capital. अभी देखो बच्चों, ये हमें share capital का टाइप्स क्या-क्या है या कैटेगरीज क्या-क्या है। सबसे पहले है authorise capital, issued capital, subscribe capital, called up capital, paid up capital और एक है रिजर्व capital, ठीक है। तो समझता है कि ऑथराइज capital का मतलब क्या है। Authorise capital also called as nominal या रजिस्टर्ड capital बोला जाता है। तो ऑथराइज capital को नॉमिनल capital भी बोला जाता है, रजिस्टर्ड capital भी बोला जाता है। It is the maximum amount of capital a company can issue. It is stated in memorandum of association. बच्चों आप सब पढ़ा होगा, अ, बिजनेस स्टडीज में MOA, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, और एक और है जो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, ये दो डॉक्यूमेंट होता है, ठीक है। और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है। और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में आपका company का जो ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव्स होता है उसका बारे में बताया जाता है, उसका capital का बारे में बताया जाता है, उसका लाइबिलिटी का बारे में बताया जाता है, आरओसी का बारे में बताया जाता है। आरओसी का मतलब है रजिस्टर ऑफ कंपनीज, ठीक है। और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन जो होता है ये basically rules and regulations company का बारे में बताया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले ऑथराइज capital का मतलब क्या है? तो ऑथराइज capital का मतलब है the amount of capital which a company can issue to its shareholders is called authorized capital. मतलब ये उस capital का अमाउंट है जो company शेयर होल्डर को इश्यू करेगा, ठीक है, इज कॉल्ड ऑथराइज capital. कहने का मतलब है the capital for which the company is registered is known as authorise capital. मतलब वो capital है जो company रजिस्टर्ड होता है, उस capital के लिए company क्या होता है, रजिस्टर्ड हो जाता है, तो उसे ऑथराइज capital बोला जाता है। मतलब आपको अथॉरिटी दिया गया है कि आप लाइफ टाइम के लिए इतना ही capital आप पब्लिक से रेज कर सकते हो, तो इसे ऑथराइज capital बोला जाता है। ये मैक्सिमम अमाउंट होता है। ये मैक्सिमम अमाउंट किसका होता है? कैपिटल का होता है, ठीक है, जो लाइफ टाइम में आप पब्लिक से रेज कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट जो है इशूड कैपिटल। तो इशूड कैपिटल बच्चों क्या है? ऑथोराइज कैपिटल का ही पार्ट है, ठीक है। This is part of authorise capital which is offered to public. तो इशूड कैपिटल का मतलब क्या है? आपको जो ऑथोराइज कैपिटल का जो मैक्सिमम अमाउंट है उसमें से कुछ अमाउंट आप क्या करोगे? पब्लिक को ऑफर करोगे, ठीक है ना। क्या चीज़ के लिए? सब्सक्रिप्शन के लिए, ठीक है। तो उसे क्या बोला जाता है? इशूड कैपिटल, ठीक है। और जितना आपने इश्यू नहीं किया उसको अनइश्यूड कैपिटल बोला जाता है। फिर है नेक्स्ट सब्सक्राइब कैपिटल। तो बच्चों सब्सक्राइब कैपिटल का मतलब क्या है? ये इश्यूड कैपिटल का ही पार्ट है। It is that part of the issued capital which has been actually subscribe by the public. तो आपने जितना शेयर इश्यू किया पब्लिक ने उतना ही शेयर हो सकता है कि पूरा का पूरा शेयर पब्लिक ने सब्सक्राइब कर दिया, ठीक है। company ने जितना शेयर इश्यू किया पब्लिक को, हो सकता है पब्लिक पूरा शेयर क्या कर दिया, सब्सक्राइब कर दिया, या उससे थोड़ा कम भी हो सकता है या उससे थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। तो सब्सक्राइब कैपिटल का मतलब समझ में आ गया। फिर नेक्स्ट पॉइंट है कॉल्ड अप कैपिटल। अब ये कॉल्ड अप कैपिटल क्या होता है बच्चों? तो कॉल्ड अप कैपिटल जो होता है ना, ये amount of nominal value of shares है that has been called up by the company for payment by the subscriber towards the shares. तो कहने का मतलब है कॉल्ड अप कैपिटल का मतलब क्या है? जब एक बार सब्सक्राइब हो जाता है, सब्सक्राइब होने का बाद आपको पैसा मांगा जाएगा, company आपसे पैसा मांगेगा, ठीक है। जैसे मान लो एक शेयर का प्राइस है टेन रुपीस, तो जो टेन रुपीस है ना, वो टेन रुपीस आपसे एक बार में नहीं मांगेगा, वो इंस्टॉलमेंट में आपसे मांगेगा, ठीक है। तो जो पैसा मांगा जाएगा आपसे उसे क्या बोला जाता है? कॉल्ड अप कैपिटल बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है पेड अप कैपिटल। तो पेड अप कैपिटल जो होता है बच्चों, वो कॉल्ड अप कैपिटल का ही पार्ट होता है। It is part of called up capital that the members of company और shareholders have paid. तो company ने जो shareholders से या मेंबर्स से जो पैसा मांगा था ना, वो शेयर होल्डर ने पे कर दिया, तो उसे क्या बोला जाता है? पेड अप capital बोला जाता है। ठीक है, फिर नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है रिजर्व capital. अभी रिजर्व capital क्या होता है? तो it is part of increase capital and और portion of uncalled share capital. तो आपने जो शेयर, जो जितना पैसा आपने नहीं मांगा था, जैसे ये हमें कॉल्ड अप capital है ना, तो आपने जैसा मान लो एक शेयर का प्राइस है टेन रुपीज़, तो आप टेन रुपीज़ एक बार में पब्लिक से नहीं मांगोगे, शेयर होल्डर से आप नहीं मांगोगे, टेन रुपीज़ को पार्ट पार्ट कर दिया जाएगा। जैसा मान लो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट में फाइव रुपीज़ मांगा, सेकेंड इंस्टॉलमेंट में थ्री रुपीज़ मांगा, थर्ड इंस्टॉलमेंट में टू रुपीज़ मांगा, तो तीन इंस्टॉलमेंट हो गया, राइट। अभी आपने क्या किया, <clears throat> company ने फर्स्ट इंस्टॉलमेंट का पैसा मांगा पाँच रुपया, ठीक है। फिर company ने सेकेंड इंस्टॉलमेंट का, इंस्टॉलमेंट का पैसा मांगा थ्री रुपीज़, ठीक है, तो एट रुपीज़ मांग लिया, टेन रुपीज़ था, तो दो रुपया company ने नहीं मांगा शेयर होल्डर से, क्योंकि अभी ये ज़रूरत नहीं है इसलिए company ने नहीं मांगा, ठीक है। तो उसे क्या बोला जाता है? अनकॉल्ड share capital, ठीक है। तो जितना पैसा नहीं मांगा company, सॉरी पब्लिक से या शेयर होल्डर से या मेंबर से, ठीक है ना, तो उसे क्या बोला जाता है? रिजर्व capital. और मालूम है ये रिजर्व capital, ये रिजर्व capital जो मांगा नहीं है ये पैसा, वो कब मांगा जाएगा? company कब मांगेगा पब्लिक से या शेयर होल्डर से? जब company वाइंड अप होने वाला है, जब company बंद होने वाला है, तब वो रिमेनिंग अमाउंट शेयर होल्डर से मांगेगा। और ये जो रिजर्व capital है ना, ये अवेलेबल किसके लिए मालूम है? For the creditors of the company. Company का जो क्रेडिटर्स होगा उन लोगों का पैसा पे करने के लिए ये पैसा, ये capital रिजर्व में रखा जाता है, ठीक है। तो इस तरह आप लोगों को मैंने समझाया कि टाइप्स ऑफ क्या share capital. तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। आगे आने वाला और भी बहुत सारे वीडियो इस चैप्टर से रिलेटेड मैं टॉपिक वाइज एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर से आप लोग सब ज़रूर वीडियो को देखना, थोड़ा भी स्किप मत करना। और वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर देना, और अगर आप नया है तो वीडियो को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए thank you.